नमस्कार, मैं सुनील प्रजापति XaM GuiDaNce के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। आज का हमारा टॉपिक रेलवे के बेहद इम्पॉर्टेंट माने जाने वाले उन सभी टॉपिक में एक, जो सभी तरह के परीक्षाओं में अपनी पकड़ बनाए हुए हैं, जिनके प्रश्न किसी भी एग्ज़ाम से दूरी नहीं बनाते, जिनको सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के उम्मीदवार कम समय देने के लिए तेज़ी से बनाते हैं। जी हाँ, मैं Time & Distance की बात कर रहा हूँ। तो आपका अधिक समय ना लेते हुए आज के पहले सवाल की ओर हम लोग बढ़ते हैं। Express a speed of 54 kilometre per hour in metre per second. देखो, किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए एक फंडा होता है। फंडा कौन सा? तो किलोमीटर पर आवर से जब कभी भी मीटर पर सेकंड की ओर आप जाते हो तो इंटू करते हो फाइव बाई एटीन, पाँच बटा अठारह। और जब मीटर पर सेकंड से किलोमीटर पर आवर की ओर जब आएंगे तो गुना करते हैं अठारह बटा पाँच से। ये एक फंडा है जिसे आपको यहाँ पर समझना पड़ेगा, है ना। अब आप यहाँ पे देखो, क्वेश्चन काफ़ी साधारण था, इसे 54 किलोमीटर पर आवर दे दिया और मीटर पर सेकंड में आपको कन्वर्ट करने के लिए बोला गया। तो आपको क्या करना चाहिए, आपको फाइव बाई एटीन से सिंपली मल्टीप्लाई कर देना है, अठारह से कटेगा तीन बार में, जो कि आपको दिख रहा है, अठारह तिया चौवन होता है, पाँच तिया पंद्रह, ये पंद्रह मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट हो गया। किलोमीटर पर आवर से आपने मीटर पर सेकेंड में चेंज कर दिया। A man covers 840 meters at 45 kilometer per hour. Find the time taken. Time आपसे पूछा गया और टाइम बराबर आपका होता है एक formula, distance by speed. Distance by speed अगर यहाँ पे देखोगे तो डिस्टेंस आपका यहाँ पे गिवन है, और यहाँ पे अगर टाइम देखोगे तो टाइम भी, टाइम निकालना है तो स्पीड आपको गिवन है 45 किलोमीटर पर आवर। आप यहाँ पे अगर यूज़ करोगे तो 840 मीटर आपका डिस्टेंस है, डिस्टेंस बाय स्पीड मैंने कहा था। ये ध्यान रहे कि ये ऊपर वाला मीटर में और नीचे वाला किलोमीटर पर आवर में, यूनिट आपका किलोमीटर पर आवर में है, इसे आप फाइव बाई एटीन से गुना करेंगे ताकि ये मीटर पर सेकेंड में कन्वर्ट हो जाए। यूनिट एक ही होना चाहिए, किलोमीटर ऊपर में मीटर दे रहा है, डिस्टेंस ऊपर में मीटर दे रहा है और ये भी मीटर में ही होना चाहिए। तो 45 को जब फाइव बाई एटीन से इंटू करेंगे तो ये मीटर पर सेकेंड में चेंज हो जाएगा और ये पूरा क्या निकल रहा है, टाइम निकल रहा है। आप यहाँ पे जब इसे काटोगे, जब आप इसे काटोगे ये कट रहा है नौ से नौ दूनी अठारह, नौ पच्चीस पैंतालीस। आप देखो ये पाँच से भी कैंसिल होगा, ये पाँच से इसको काट दो तो पाँच एकम पाँच बचेंगे तीन, पाँच छः के तीस, पाँच छठे चालीस, ये कुछ इतना बचेगा। अब आप देखो ये दो पलट के कहाँ जाएगा, ऊपर जाएगा। जब 168 को दो से आप गुना करोगे तो ये क्या हो जाएगा, थ्री थर्टी सिक्स, जब ये दो पलट के ऊपर जाएगा तो गुना हो जाएगा। नीचे क्या होगा, पाँच डिवाइड लगाएगा। जब थ्री थर्टी सिक्स को पाँच डिवाइड लगाएगा तब रिजल्ट क्या आएगा, भाग लगाते हैं, पाँच को छः से गुना करोगे, पाँच छः के तीस बचेंगे यहाँ पे तीन, तीन और छः छत्तीस हो जाएंगे, पाँच सत्ते पैंतीस आपने सुना होगा, सिक्सटी सेवन पॉइंट समथिंग जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी पे उपलब्ध है। आगे बढ़ते हैं। How much distance will a car cover in forty minutes at twelve kilometre per hour. आप यहाँ पे देखोगे क्वेश्चन बेहद साधारण है, क्योंकि यहाँ पे टाइम आपको दे दिया, स्पीड आपको दे दिया। डिस्टेंस बराबर क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम होता है। डिस्टेंस बराबर स्पीड इंटू टाइम। तो स्पीड आपको यहाँ पे ट्वेल्व किलोमीटर पर आवर दिया गया है, जिस आप देखोगे यहाँ पे चूँकि किलोमीटर में ही आपका डिस्टेंस पूछा गया तो इसे मैं चेंज नहीं कर रहा। और टाइम यहाँ पे फोर्टी मिनट्स है, मिनट्स को आप घंटे में ज़रूर चेंज करोगे, साठ से भाग लगाना होता है घंटे में चेंज करने के लिए। तो ये आपका जो पूरा का पूरा आएगा ये किलोमीटर में आएगा, चूँकि मैंने किलोमीटर और आर में काम किया। अब आप देखो ये पूरा का पूरा स्पीड था और ये पूरा का पूरा आपका टाइम था, स्पीड इंटू टाइम डिस्टेंस। बीस का पहाड़ा से ये कट रहा है, बीस दूनी चालीस, बीस तिया साठ, तीन से ये कटेगा चार बार में, ऊपर चार है ऊपर दो है, चार दूनी क्या होता है आठ, ऑप्शन नंबर ए। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। A man covers six hundred meter in five minutes, find his speed in kilometre per hour. ये भी क्वेश्चन बेहद आसान है, चूँकि आपसे स्पीड पूछा गया और स्पीड बराबर क्या होता है, स्पीड बराबर होता है डिस्टेंस बाय टाइम। अब आप देखो यहाँ पे डिस्टेंस क्या दिया गया है, छः सौ मीटर, छः सौ मीटर आपको डिस्टेंस दिया गया है और ये आपका जो टाइम दिया गया है पाँच मिनट, पाँच गुना साठ कर देना ताकि ये सेकंड में चेंज हो जाए। आखिर सेकंड में क्यों, क्योंकि आपको तो स्पीड किलोमीटर पर आवर में पूछी गई है, तो इसको किलोमीटर पर आवर में अब चेंज कर देंगे, अट्ठारह बटा पाँच से गुना करते हैं, मैंने बताया था अभी शुरुआत में। तो जब आप इसे काटोगे, ये मीटर और सेकंड को आप भूल जाना चूँकि ये पुरानी यूनिट है, आप नए यूनिट पर ध्यान दो तो ये साठ सबसे पहले इसको रहने नहीं देगा, ये दस बार में काट देगा और पाँच भी इसको कैंसिल कर देगा दो बार में। अब आप यहाँ पे देखो ऊपर में अठारह दूनी छत्तीस आ रहा है, ये अठारह और ये दो, और नीचे में पाँच आ रहा है। जब छत्तीस को पाँच भाग लगाएगा तो ये क्या लाएगा, सेवन पॉइंट टू, भाग लगा के देख लेना, ऑप्शन नंबर डी। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। Walking six by seven of his usual speed, a man is twenty four minutes late. The usual time taken by him to cover that distance is. देखिए ये क्वेश्चन जो है, आप अगर ट्रेडिशन वे में देखोगे तो ये कुछ ऐसा रूप लेगा, स्पीड इंटू टाइम क्या होता है, डिस्टेंस होता है, मैंने लिखा है आपको दिख रहा होगा। और यहाँ पे क्या है कि सिक्स बाय सेवन की स्पीड से वो चलने लगा, जो स्पीड से वो चलता था उसका सिक्स बाय सेवन यानी कम कर दिया है, उस स्पीड से चल रहा है। और टाइम क्या हो रहा है, चौबीस मिनट देरी लग रही है, तो जो समय लेता था उसमें चौबीस मिनट और ले रहा है, टी प्लस ट्वेंटी फोर। तो ये पूरा स्पीड होगा, ये पूरा टाइम होगा, स्पीड इंटू टाइम क्या होता है, डिस्टेंस, ये भी स्पीड इंटू टाइम क्या है, डिस्टेंस, दोनों डिस्टेंस तो एक ही चीज़ की बात की जा रही है, तो ये दोनों बराबर है। जब आप इसे सॉल्व करोगे इससे टी फाइंड होगा और वही पूछा गया है, ठीक है, समय ही पूछा गया, आप देख सकते हो यहाँ पे, तो समय आपका आ जाएगा इसको सॉल्व करने पर। मैं एक और फंडा बताऊँ आपको, दूसरा फंडा है स्पीड बराबर टाइम, जो यहाँ पर मैंने लिखा है ये टाइम का Ratio मैंने लिखा है। ये टाइम का Ratio मैंने कैसे पुट किया, तो बोला गया था कि जो स्पीड से वो पहले चल रहा है अब वो सिक्स बाय सेवन की स्पीड से चलेगा। तो मैंने वो टाइम स्पीड को मान लिया टी मान लिया, तो अभी जो स्पीड वो चल रहा होगा six by seven into T, या एक्स मान लो वाई मान लो, आपकी इच्छा, मैंने टी मानी है। अब आप देखो यहाँ पर स्पीड का Ratio क्या होगा, ये टी से ये टी कैंसिल हो जाएगा, ये कोई बड़ा इशू नहीं है, आप कोई भी वेरिएबल मानोगे वो कटेगा ही। अब आप देखो ये सेवन जो दिख रहा है, दोनों तरफ आप सेवन से इंटू करोगे तो सेवन यहाँ पे आ जाएगा और सिक्स यहाँ पे आ जाएगा, या फिर डायरेक्ट भी आप उधर लेके जा सकते हो, क्योंकि Ratio को कभी भी फ्रैक्शन में नहीं देखा जाता है। तो आपका स्पीड का Ratio क्या आ जाएगा, seven is to six. Speed seven is to six आया था, यहाँ पे देखोगे तो टाइम का Ratio क्या होता है, इसका जस्ट उल्टा होता है, यानी सिक्स इस टू सेवन आप इसको बोल सकते हो, क्योंकि स्पीड हमेशा टाइम के इन्वर्स होता है। अब आप यहाँ पे ध्यान दो कि पहले जो भी समय आपका लगता था, अभी चौबीस मिनट की देरी हो रही है, यानी चौबीस मिनट एक्स्ट्रा लग रहा है। तो आप यहाँ पे एनालाइज करो, पहले छः समय देते थे, अभी सात दे रहा है, कितना एक्स्ट्रा दे रहा है, एक, और वो एक जो बढ़ा के आप दे रहे हैं समय या बढ़ा के आप ले रहे हैं वो एग्जैक्टली चौबीस मिनट के बराबर होगा, चूँकि क्वेश्चन में बताया कि चौबीस मिनट एक्स्ट्रा लग रहा है। तो आप देखो एक यूनिट बराबर चौबीस के, तो क्वेश्चन में क्या पूछा गया कि वास्तविक चाल से अगर वो चले तो उसको कितना समय लगता था, ठीक है ना। तो शुरुआत में तो आपको छः ही समय लगता था, तो अभी तो एक यूनिट बराबर चौबीस आ रहा है, तो छः यूनिट बराबर क्या होगा, छः गुना चौबीस। जब आप इसे गुना करोगे तो ये एग्जैक्टली आपका आंसर लाएगा चौबीस छः एक सौ चौवालीस होता है, ऑप्शन नंबर बी। ऐसे सवालों के कई एक विधि हो सकती है, जिनमें एक विधि और मैं दे देता हूँ, ये तीसरी विधि होगी आपके लिए। जैसे यहाँ पे फ्रैक्शन ऑफ स्पीड दिया गया था, सिक्स बाय सेवन से चल रहा है और उसे एक्स्ट्रा जो भी समय लग रहा है, चौबीस मिनट जैसे एक्स्ट्रा लग रहा है, तो आपको कुछ नहीं करना, ये चौबीस मिनट को सीधा उसके न्यूमरेटर पार्ट से, यानी इस पूरे फ्रैक्शन में जिसे हिंदी में भिन्न कहा जाता है, ऊपर वाले हिस्से से, ठीक है, अंश के हिस्से से गुना कर दो, चौबीस को छः से गुना करो, वही एग्जैक्टली आंसर होगा। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। A person cover a certain distance at a certain speed. If he increases his speed by 25%, then he takes 12 minutes less to cover the same distance. Find the time taken by him initially to cover the distance at the original speed. Focus करना, यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि 25% यदि उसकी स्पीड को इंक्रीज कर दी गई। अब मान लो कि पहले स्पीड उसकी 100 थी, तो अभी 25% इंक्रीज कर देंगे तो कितनी हो गई होगी, 125। ये स्पीड का Ratio कहलाएगा। अब आप इसे कैंसिलेशन दोगे, पच्चीस चौके सौ, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, यानी स्पीड का Ratio four is to five हो गया, तो टाइम का Ratio क्या होगा, इसका उल्टा होगा, अभी मैंने जस्ट बताया था फाइव इज टू फोर। अब इसे हम लोग यूज़ करते हैं।
टाइम आपका five is to four ratio ला चुके थे। अब आप देखो यहाँ पर पच्चीस प्रतिशत का काम हो गया, बारह मिनट यहाँ पे बोला गया है कि आपको कम लगता। तो आप यहाँ पे टाइम देखो, पहले पाँच था और अभी चार पर आ गए, तो कितना कम हुआ, एक यूनिट कम हुआ, जबकि आपको पता है कि बारह मिनट कम हुए। तो एक यूनिट बराबर कितने के हो जाएंगे, बारह मिनट के हो जाएंगे। क्योंकि आपके हिसाब से एक यूनिट कम हुए टाइम में, तो अभी बारह मिनट आपको कम दिख रहा है। अगर एक यूनिट बराबर बारह मिनट, तो आपसे क्वेश्चन पूछा गया कि उसका वास्तविक चाल से जब तय करा था तो उस समय समय क्या लगता था, तो पाँच यूनिट बराबर क्या होगा, ये आपसे एग्जैक्टली पूछना चाह रहा है। एक यूनिट बराबर बारह के, तो बारह पच्चीस क्या होगा, साठ मिनट। और ये साठ मिनट को आप एक घंटे बोल बोल ही सकते हो। ऑप्शन नंबर डी। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। एक व्यक्ति एक निश्चित दूरी को 45 किलोमीटर प्रति घंटा में तय करता है। इस दूरी को 50 मिनट में तय करने के लिए चाल कितनी घटानी पड़ेगी? एक्चुअल में यहाँ पर चाल बढ़ेगी, घटेगी नहीं, ये रॉन्ग है। तो आप इसको बढ़ाना समझ लो, मैं इसे सॉल्व करके देखा हूँ कैसे बनाओगे ऐसे क्वेश्चन को। तो आप देखो पहले 45 किलोमीटर प्रति घंटा, मतलब एक घंटे में 45 किलोमीटर जाता था। अब यही दूरी को 50 मिनट में तय करेगा, यानी आप देखो तो यहाँ पे टाइम शुरुआत में एक घंटे लेता था सेम दूरी के लिए, और अभी कितना हो रहा है, 50 मिनट में यही दूरी तय करना चाह रहा है, है ना, 50 मिनट में। तो आप देखोगे यहाँ पर ये दोनों के टाइम का रेशियो हो गया, शुरुआत में एक घंटा, बाद में 50 मिनट। आप इसे भी चेंज कर लो अगर आप इसे चेंज करना चाहो, या तो इसको लिख दो 60 मिनट। अब आप देखो दोनों के टाइम का रेशियो यहाँ पे निकाल लो, ये जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगा, मिनट मिनट रहते तो कट जाते हैं। सिक्स एस टू फाइव यहाँ पे टाइम का रेशियो आ रहा है, तो स्पीड का क्या होगा, इसका उल्टा होगा, माइंड में चल रहा होगा, फाइव एस टू सिक्स। अब आप यहाँ पे थोड़ा फोकस करना, अगर स्पीड का ratio five S to six आ चुका है, फाइव एस टू सिक्स आ चुका है, तो पहले तो वो रफ्तार में 45 किलोमीटर प्रति घंटा से चल रहा था, ऐसा क्वेश्चन ने बताया था। तो जब अब चलेगा तो कितने की रफ्तार से चलेगा, तो पहले तो पाँच यूनिट की रफ्तार से चल रहा था, तो पाँच यूनिट बराबर हो गया पैंतालीस के, पाँच नौ पैंतालीस आपने सुना होगा, तो एक यूनिट की वैल्यू नौ आ गई, तो नौ छक क्या हो जाएगा, चौवन, fifty four kilometre per hour. तो आप यहाँ पे देख रहे हो कि अब हो गई fifty four kilometre per hour, तो पहले कितनी थी पैंतालीस, अभी कितनी हो गई चौवन, कितना बढ़ गया नौ किलोमीटर प्रति घंटा, ऑप्शन नंबर ए। या फिर ऐसा पूछ लो कि एक यूनिट बराबर अगर नौ आया था तो यहाँ पर भी एक ही यूनिट बढ़ा था, एक यूनिट बराबर कितना हो गया नौ किलोमीटर पर आवर। एक कार एक निश्चित दूरी को तीन पूर्णांक एक बटा तीन घंटे में तय करती है। यदि उसकी चाल में छः किलोमीटर प्रति घंटा की कमी कर दी जाए तो यह एक बटा तीन घंटे का समय लेती है, एक बटे तीन घंटे का कम समय लेती है। इंग्लिश में लिखा हुआ है लेस, हिंदी में गड़बड़ है। तो कार की प्रारंभिक चाल ज्ञात कीजिए। अब देखो यहाँ पर शुरुआत में तो तीन पूर्णांक एक बटा तीन घंटे ले रहा था, जिसको आप यहाँ पे अगर फ्रैक्शन में चेंज करोगे तो टेन बाय थ्री आवर्स बोल सकते हो। अब क्या हुआ, वन बाय थ्री आवर आपका कम ले रहा है, मतलब तीन पूर्णांक एक बटा तीन में एक बटा तीन ले ही नहीं रहा है, तीन ही घंटा ले रहा है। तो पहले दस बटा तीन घंटा लेता था और अभी केवल तीन घंटा ले रहा है। तो ये टाइम का रेशियो क्या हो जाएगा, दस बटा तीन शुरुआत में और अभी तीन ही घंटा।
अब आप देखो इस Ratio को फ्रैक्शन में देखा जा रहा है तो फ्रैक्शन से दूर करना पड़ेगा हमें। हमें क्या करना है, दो तब तीन से गुना कर देना, क्योंकि Ratio को कभी भी फ्रैक्शन में नहीं देखा जाता। ये तीन से तीन cancel, ten is to nine. तो ये टेन इज टू नाइन आ क्या रहा है, ये टाइम का Ratio है। अगर ये टाइम का Ratio तो स्पीड का क्या हो जाएगा, नाइन इज टू टेन। अब देखो स्पीड का Ratio अगर नाइन इज टू टेन है तो अभी आपको यहाँ पे क्या बोला गया है कि यदि उसकी स्पीड छः किलोमीटर प्रति घंटा यहाँ पे बढ़ा दे तो छः किलोमीटर प्रति घंटा अगर यहाँ पे बढ़ा दिए तो यहाँ तो बढ़ा हुआ दिख रहा है एक यूनिट, नौ से दस हो गया मतलब एक यूनिट बढ़ा है, यानी वो एक यूनिट की वैल्यू आपके छः किलोमीटर प्रति घंटा के है। तो आप यहाँ पे देखो क्वेश्चन में प्रारंभिक चाल पूछा गया, प्रारंभिक चाल यानी पहले वाली, तो पहले वाली चाल तो नौ यूनिट था, अगर एक यूनिट को छः बोल रहे हैं तो नौ यूनिट को क्या कहेंगे, nine into six, nine six का क्या होता है fifty four, option number A. बढ़ते हैं अगले सवाल पर। ए एवं बी की गति का अनुपात थ्री इस टू फाइव है। यदि एक दूरी को तय करने में ए कॉमा बी से आठ घंटे ज़्यादा लेता है। आप यहाँ देखो थ्री इस टू फाइव आपकी स्पीड का Ratio था तो टाइम का Ratio तो फाइव इस टू थ्री होगा, जस्ट उल्टा। दूसरी तरफ ए बी से आठ घंटे ज़्यादा लेता है और क्वेश्चन में क्या बोला गया है, ए द्वारा उस दूरी को तय करने में लगा समय क्या होगा। ए और बी की टाइम का Ratio five is to three जैसा मैंने बताया। अब आप देखो यहाँ पर ए बी से आठ घंटे ज़्यादा ले रहा था तो ए और बी का यहाँ पे टाइम का Ratio में अंतर देखोगे दो यूनिट का, ए दो यूनिट ज़्यादा ले रहा है जबकि ए बी से आठ घंटे ज़्यादा ले रहा है, ऐसा क्वेश्चन ने बताया था। तो आप यहाँ पे देखोगे दो यूनिट बराबर हो गए कितने के, आठ घंटे के, तो एक यूनिट बराबर क्या हो जाएगा, चार घंटे। अगर एक यूनिट की वैल्यू चार घंटे आ गई है, अगर एक यूनिट की वैल्यू मैंने कहा चार घंटे अगर आ चुकी, तो अब आप इसे यूज़ करो, अगर एक यूनिट बराबर चार के तो पाँच यूनिट बराबर चार पचे बीस, तीन यूनिट बराबर चार तिया बारह। तो आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा गया था, ए द्वारा उस दूरी पर जो लगा समय है, तो ए द्वारा उस दूरी पर लगा समय बीस घंटे, ऑप्शन नंबर बी। पढ़ते हैं अगले सवाल पर। A man started half an hour later than usual for the market, but by increasing his speed to three by two times his usual speed, he reached 10 minutes earlier than usual. What is his usual time for his journey? Question देखो काफ़ी अच्छा है, जिनमें आप यहाँ पे अगर देखोगे कि वो आधा घंटा लेट से स्टार्ट करता है चलना और अपनी गति को वो बढ़ा देता है। थ्री बाई टू टाइम्स करने का मतलब डेढ़ गुना कर दिया अपनी गति को, और रीजन, और इससे क्या रिजल्ट मिलता है कि वो दस मिनट पहले ही पहुँच जाता है अपने डेस्टिनेशन पर। यानी आप अगर यहाँ पे एनालाइज करो कि वो अगर तीस मिनट लेट से निकल रहा है और दस मिनट पहले ही पहुँच जा रहा है। अब फ़र्ज करो आपको दस बजे निकलना होता कहीं और आप तीस मिनट लेट से निकल रहे हो, तो आप देखो जो समय में पहुँचते थे वहाँ पर आपको तीस मिनट और देर लगता, जो एक्चुअल टाइम पहुँचने का था उसमें तीस मिनट और लेट लगता, लेकिन वो तीस मिनट और लेट नहीं लिया, वो तो दस मिनट पहले ही पहुँच गया। मतलब तीस मिनट इधर के भी बचा लिया और दस मिनट और बचा लिया।
तो तीस और दस कितने मिनट बचा लिया? चालीस मिनट। यानी डिफरेंस यहाँ पे देखोगे three by two times speed करने का क्या मिला? चालीस मिनट उसके बच गए। तो समय आप देखोगे तो उससे पहले स्पीड आपको यहाँ पर देख लो, अगर पहले वो एक्स की स्पीड से चल रहा था तो थ्री बाय टू एक्स की स्पीड से चलेगा, यानी तीन बटा दो उसका गुना में आ जाएगा। तो आप देखो यहाँ पर थ्री बाय टू टाइम से अगर वो चल रहा है तो ये एक्स से ये एक्स आप कैंसिल कर सकते हो, ये एक्स एक्स का आप काट दोगे। ये एग्जैक्टली अगर देखोगे तो ये टू दोनों तरफ इंटू होगा, या फिर ये टू को सीधा यहाँ पे खींच के लेते आओगे तो टू इस टू थ्री यहाँ पे ये जो दिख रहा है ये किस चीज़ का रेशियो है, तो स्पीड का रेशियो है। आप यहाँ पे टाइम का रेशियो निकाल सकते हो। क्यों टाइम का निकालोगे? चूंकि अभी टाइम चालीस मिनट जो अंतर निकाले थे उसको तो यूज़ करना है ना। तो आप देखो टाइम का रेशियो क्या आ जाएगा, three is to two, just इसका उल्टा होता है जो मैंने आपको बताया, काफ़ी क्वेश्चन में आपने यूज़ भी किया। आप देखोगे यहाँ पे दोनों में अंतर कितने का है, एक यूनिट का है, जबकि अंतर अभी मैंने बताया आपको चालीस मिनट का है, तो चालीस मिनट का अंतर है। तो एक यूनिट बराबर चालीस मिनट के क्वेश्चन में क्या पूछा गया, क्वेश्चन में पूछा गया what is his usual time for his journey. तो उसे पहले यानी कि जब वो चलता था तो उसे कितने समय लगते थे, तो पहले यानी तीन यूनिट बराबर क्या होगा ये पूछा गया है। तो एक यूनिट की वैल्यू अगर चालीस मिनट है तो तीन यूनिट की वैल्यू चालीस गुना तीन होगी, एग्जैक्टली एक सौ बीस मिनट। एक सौ बीस मिनट को आप क्या बोल सकते हो, दो घंटा। A and B start to cover a distance at their usual speeds at the same time, but B takes 1 hour 15 minutes more than A to reach the destination. If he walk 5 by 6 of A's speed, the time taken by B is. देखो सेम पैटर्न पे क्वेश्चन है, फाइव बाई सिक्स की स्पीड से चल रहा है ए की तुलना में। अगर ए की स्पीड एक्स मान लो तो फाइव बाई सिक्स आपकी स्पीड चल रही है बी इंटू एक्स। आप देखो इसे, मैंने ए की स्पीड को एक्स मानी है तो बी की स्पीड क्या हो गई, फाइव बाई सिक्स एक्स। अब देखो ये दोनों तरफ एक्स एक्स अगर काट दोगे तो ये कट जाएगा। दूसरी बात कि ये छः आपका इधर आ जाएगा, पाँच आपका यहाँ रह जाएगा। तो ये छः और पाँच क्या दे बता रहा है कि ये छः और पाँच स्पीड का रेशियो है ए और बी का। टाइम का रेशियो आपको पता है क्या हो जाएगा, इसका उल्टा होगा फाइव इस टू सिक्स। अगर ये टाइम का रेशियो है तो इसे अब यूज़ करो, क्योंकि बी ने ए की अपेक्षा एक घंटे पंद्रह मिनट ज़्यादा लिया था, जबकि यहाँ पर बी देख रहा है कि ये एक यूनिट ज़्यादा ले रहा है, यानी वो एक यूनिट की वैल्यू बराबर हो जाएगी कितने के, एक घंटा पंद्रह मिनट के। क्वेश्चन में बी का समय पूछा गया था तो बी का समय तो छः यूनिट है। अगर एक यूनिट को एक घंटा पंद्रह मिनट बोल रहे हैं तो छः यूनिट को छः गुना एक घंटा पंद्रह मिनट कहेंगे। तो छः को जब एक घंटा पंद्रह मिनट से गुना करोगे तो आप थोड़ा एनालाइज करो, इसे अलग अलग मैं करके दिखाऊं। एक घंटा को जब छः से गुना करोगे तो ये छः घंटा तो आ जाएगा, और पंद्रह मिनट था ये, पंद्रह मिनट को जब छः से गुना करोगे तो नब्बे मिनट आ जाएंगे। अब देखो यहाँ पे नब्बे मिनट को आप क्या समझते हो, नब्बे मिनट को डेढ़ घंटे, कैसे, साठ मिनट प्लस तीस मिनट, साठ मिनट को एक घंटे बोलेंगे, तीस मिनट वैसे ही रह जाएगा, तो एक घंटे यहाँ से निकल के आएंगे तो छः में एक जुड़ जाएंगे, सात घंटे तीस मिनट। ऑप्शन नंबर सी देख लो, राइट आंसर है। बढ़ते हैं अगले सवाल पर।
A man can reach a certain place in 30 hours if he reduces his speed by 1 by 15. He goes 10 kilometer less in that time. Find the speed. देखो क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है, आप इसे अच्छे से समझो। एक बटा पंद्रह भाग अपनी स्पीड में कम कर दे रहा है, मतलब एक बटा पंद्रह का क्या हो गया, पहले पंद्रह से चलता था, अभी एक कम कर दिया तो चौदह के स्पीड से चल रहा होगा। यानी स्पीड का Ratio अगर देखोगे तो पहले पंद्रह था और अभी चौदह हो गया। जबकि आप यहाँ पे देखोगे टाइम का Ratio क्या होगा, टाइम का Ratio क्या हो जाएगा, जस्ट इसका उल्टा होगा, है ना। टाइम का Ratio क्या हो जाएगा, चौदह इस टू पंद्रह, है कि नहीं बताओ। तो चौदह इस टू पंद्रह यहाँ पर आपको दिख रहा है, ये टाइम का Ratio है। अब दूसरा फंडा ये जानो कि आप यहाँ पर एक व्यक्ति तीस घंटे में ही पहुँचता था और तीस घंटे आपको शुरुआत में भी ले रहा है जो स्पीड से वो चल रहा था, और बाद में भी उतना ही ले रहा है। जब वो एक बटा पंद्रह स्पीड अपनी कम कर दे रहा है, जैसा कि क्वेश्चन में आपको यहाँ पे देखने से पता चल रहा होगा कि एक बटा पंद्रह कम कर दिया फिर भी उतना ही समय ले रहा है, लेकिन आपका जो है Distance दस किलोमीटर कम चल पा रहा है। इसको यूज़ करेंगे अभी। फिलहाल मैं अभी यहाँ पे क्या बताना चाह रहा हूँ कि जब आपका टाइम कांस्टेंट हो तो Distance बराबर स्पीड के होता है, टाइम फिक्स हो तो Distance बराबर स्पीड का होता है। मतलब यहाँ पे अगर आप ध्यान दो, मैं इसे हटा लूँ, क्योंकि अगर ये टाइम कांस्टेंट है तो स्पीड का पंद्रह इस टू चौदह अगर अनुपात है तो Distance का भी पंद्रह इस टू चौदह ही अनुपात होगा। अब यहाँ पे देखो, ये अगर Distance का अनुपात है तो Distance का इन दोनों में डिफरेंस एक यूनिट का दिख रहा है, जबकि Distance के बारे में बोला गया था कि अभी दस किलोमीटर कम चल पा रहा है और हमें यहाँ दिख रहा है एक यूनिट कम चल पा रहा है। तो एक यूनिट बराबर दस किलोमीटर के है, तो एक यूनिट बराबर अगर दस के है तो पंद्रह यूनिट बराबर क्या होगा, डेढ़ सौ। उसको भी निकाल सकते हैं, हमें इसी से आंसर आ जाएगा। यानी कि शुरुआत में डेढ़ सौ किलोमीटर वो बंदा चल रहा था, ये हमने निकाल लिया। तो ये डेढ़ सौ किलोमीटर चलने में तो तीस घंटे लेता था, क्वेश्चन ने बताया था। तो आपसे क्वेश्चन में पूछा गया था स्पीड बताइए, तो डेढ़ सौ किलोमीटर चलने में अगर वो तीस घंटे ले रहा है तो ऊपर Distance है, नीचे टाइम है, Distance बाय टाइम स्पीड होता है, जीरो से जीरो कैंसिल, तीन से पाँच बार में, यानी पाँच किलोमीटर प्रति घंटा रफ्तार होगी, ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। ये अगला सवाल काफ़ी बेहतरीन सवाल है, आप इसे पढ़ो। A train runs towards tunnel AB. A cat is seen from entrance A at a distance of 2 by 5 of AB in the tunnel. एक रेलगाड़ी AB सुरंग की ओर बढ़ती है। सुरंग के अंदर प्रवेश द्वार ए से AB की दो बटा पाँच दूरी पर एक बिल्ली दिखाई पड़ती है। जब रेलगाड़ी हॉर्न बजाती है तब बिल्ली भागना शुरू करती है, तो रेलगाड़ी उसे निकास द्वार पर बी पर पकड़ लेती है। तो रेलगाड़ी तथा बिल्ली की चालों का अनुपात बताइए। एग्जैक्टली ये क्वेश्चन कैसा है और मैं इसे समझाना क्या चाहता हूँ, आप देखो इसमें हिंदी में एक लाइन छुटी भी है, मैं उसे बता दे रहा हूँ, इस क्वेश्चन के द्वारा क्लियर करता हूँ। इसके सॉल्यूशन के लिए आप ध्यान दो।
तो यहाँ पे आप देखो कैट जो है ए और बी, एक टनल का ए जो है आपका शुरुआती और बी जो है एंडिंग पॉइंट्स है, जिनमें ए से टू बाई फिफ्थ दूरी पर, टू बाई फिफ्थ कहने का मतलब पाँच हिस्सों में दो हिस्सा, देखने से फील हो गया होगा, ये एक हिस्सा, ये दो हिस्सा, ये तीन हिस्सा, ये चार हिस्सा, ये पाँच हिस्सा। तो इन पाँच हिस्सों में बी कितना पर है, तो दो, कैट कितने पर है, तो ए से दो बटा पाँच दूरी पर है। तो ए से दो बटा पाँच दूरी क्वेश्चन ने भी बताया था, मैंने लिख दिया, यूज़ कर दिया। अब आप यहाँ पे देखोगे ये कैट जो है जब ट्रेन का विसल सुनता है, विसल ट्रेन कहीं से आ रही थी, ट्रेन का जब विसल सुनता है तो ये कैट ए की तरफ दौड़ना स्टार्ट कर देता है। तो ए की तरफ जब दौड़ना स्टार्ट कर देता है तो कैट एग्जैक्टली ए पर, ए पॉइंट पर, स्टार्टिंग पॉइंट पर ट्रेन से मिलता है। ये आपको पहला पॉइंट दिया गया। दूसरा पॉइंट क्या दे दिया, अगर कैट ने ये डिसाइड किया कि वो बी की तरफ भागता, किसकी तरफ भागता, बी की तरफ, तो बी की तरफ भागता है तो ये तो तीन डिस्टेंस है। तो क्या देखा जाता है कि ट्रेन उसे बी पर मिल जाता है, यानी कि जब ए की तरफ भागता है कैट तो ए पे मिल जाता है ट्रेन, बी की तरफ भागता है तो बी तरफ मिल जाता है ट्रेन। तो यहाँ पे आप देखो इस फैक्ट को मैं यूज़ करूँ, यहाँ पे क्या है कि आप एक चीज़ पर कॉमन बात क्या है वो चीज़ यहाँ पे ध्यान देना कि ये कैट जो है ये दो बटा पाँच दूरी यानी दो दूरी पर खड़ी है ए से, और जब ये डिसाइड करती है तो ट्रेन बिल्कुल ए पर पहुँच जाती है, यानी यहाँ पर। तो आपको ये पता चल गया कि जब कैट दो दूरी तय करती है तो ट्रेन एग्जैक्टली ए पर पहुँच जाती है। तो इस कैट को क्या करना कि आप ए की ओर ना ले जाते हुए बी की ओर ले जाओ। तो आप ये सोचो कि यहाँ से भी ये दो दूरी अगर तय करती तो ये एग्जैक्टली यहाँ पर पहुँचती, जो कि चौथा दूरी है, चार दूरी कैट ने कंप्लीट कर ली ए से, तो ये आप देखो ट्रेन कहाँ पे होती, एग्जैक्टली ए पर होती, क्योंकि दो दूरी उस वो इधर चले या फिर उधर चले, ट्रेन तो ए पर ही आएगी। लेकिन जैसे ही वो एक दूरी और चलती है यानी बी पर पहुंचती है कैट, तो ट्रेन भी बी पर पहुँच जाती है। यानी आप यहाँ पे ध्यान देना कि एग्जैक्टली कैट एक ही डिस्टेंस कवर की और ट्रेन ने उसी वक्त पाँच डिस्टेंस कवर कर लिया। समझ रहे हो ना पॉइंट को? ट्रेन पाँच डिस्टेंस को कवर कर लिया और कैट जो है वो एक ही डिस्टेंस को कवर किया है। यानी कि आप इसमें देखोगे कैट और ट्रेन के बारे में, ट्रेन का पाँच दूरी कैट के उसी टाइम के लिए एक दूरी के बराबर है। दोनों में टाइम तो इक्वल ही लगा, जितना टाइम इसको यहाँ से यहाँ पर आने में लगा उतना ही टाइम ट्रेन को यहाँ से यहाँ पर आने में लगा, यानी कि टाइम कांस्टेंट है। तो टाइम जब कांस्टेंट होता है तो डिस्टेंस बराबर स्पीड के होता है। डिस्टेंस अगर ट्रेन ने पाँच चली तो कैट ने एक चली, तो स्पीड का रेशियो क्या हो जाएगा ट्रेन और कैट में, फाइव इस टू वन। तो ये five is to one option number A पे उपलब्ध है, आप देख पा रहे हो। अगर ये नहीं समझ में आओ तो एक बार और देख लेना वीडियो को।
अगला सवाल पे भी आप ध्यान दो, ये क्वेश्चन भी काफ़ी तगड़ा है। क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना, उसके बाद फिर सॉल्यूशन को देखना। मैं यहाँ पे क्वेश्चन रीडिंग लगा के आपको मैं समझाऊं एक एक फैक्ट को। एक लड़का अपने घर से एक निश्चित समय पर निश्चित चाल से एक लड़की को ऑफिस से लेने जाता है। एक फ्रेंड होगी उसकी जिसको वो पिक करने जाता है। लड़की के ऑफिस छोड़ने का समय पाँच बजे है, यानी पाँच बजे लड़का ऑफिस पहुँच जाता है, उसको लेकर के फिर चला जाता है। एक दिन लड़की ने तीन बजे ऑफिस छोड़ दिया। देखो लड़की ने तीन ही बजे ऑफिस छोड़ दिया और बीस किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से घर की तरफ चल पड़ी। ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर की रफ्तार है गर्ल्स की, ये हमें पता चल चुका है। और रास्ते में लड़के से मिलती है, ऑब्वियस है रास्ते में कहीं ना कहीं वो मिली ही होगी, जो अपने निश्चित समय पर ही घर से चला था, जो एग्जैक्टली वो समय पर निकलता था इसको पिक करने के लिए, वही समय पर वो भी निकला था। वे घर चालीस मिनट जल्दी पहुँच जाते हैं। और ये रिज़ल्ट क्या हुआ, उसके पहले ऑफिस निकलने से रिज़ल्ट यही हुआ कि वो घर जो है चालीस मिनट पहले ही पहुँच गए। तो लड़के की चाल याद करिए। चलिए ठीक है, सॉल्यूशन पे ध्यान दें। यहाँ पे देखोगे तो होम और ऑफिस के लिए मैंने दो पॉइंट रखा। यहाँ पे क्या हुआ था कि लड़की एक समय तीन बजे निकल चुकी थी, किसी एक दिन वो तीन बजे निकल गई और वो मिली किसी एक पॉइंट पर उस लड़के से। मान लो वो पॉइंट ये है, ये पॉइंट पर वो मिली, कितने बजे मिली ये हम लोग फाइंड कर लेंगे, लेकिन वो तीन बजे निकली थी, इसको हम लोग बाद में यूज़ करेंगे। अब देखो वो क्या हुआ, लड़का तो वो होम से निकला था, यानी घर से निकला था, और ये वापस हो गया लड़की को लेकर के, और उस दिन क्या देखा कि उसके चालीस मिनट बच गए। चलो ये एक पॉइंट है जिसको मैं अभी यूज़ करूँगा। ये चालीस मिनट अगर उस लड़के के बचे तो कैसे बचे होंगे? ये डिस्टेंस जो उसने नहीं कवर किया, इस वजह से उसके बच गए चालीस मिनट। तो ये डिस्टेंस उसने नहीं कवर किया, तो आप यहाँ पे एक पॉइंट को समझना अच्छे से कि चालीस मिनट तब बचे कि जब वो लड़का इस, इस पॉइंट से इस ऑफिस की तरफ जाता और ऑफिस से वापस इसी पॉइंट पर आता, तब उसके चालीस मिनट बचते। मतलब इसी डिस्टेंस को वो दो बार तय करता, लड़की को लेता फिर लड़की को उसी पॉइंट पर अगर लाता तब उसके चालीस मिनट लगते होंगे, जिससे वो चालीस मिनट बचा लिया और घर चालीस मिनट पहले पहुंच गया। फैक्ट समझो। अब आप देखो, यानी कि आप ये समझ सकते हो कि ये एक बार का समय उस लड़के को बीस मिनट का लगता होगा, बीस मिनट का उसके लिए ये डिस्टेंस कहलाता होगा। अगर ये लड़के के लिए बीस मिनट का डिस्टेंस है तभी तो ये बीस मिनट इसका जाने में और बीस मिनट आने में दोनों बचा लिया और चालीस मिनट फाइनली वो घर पहुंचने में कम लगा लिया। तो ये दूरी पता चल गया बीस मिनट का है उस लड़के के लिए। अब लड़की के लिए थोड़ा बात कर लें, यानी आप देखो थोड़ा कि वो पाँच बजे एग्जैक्टली लड़का जो है उससे मिलता था और लड़की जो है तीन बजे अगर निकली है तो तीन बजे निकली है और वो बीस ही मिनट लड़का बचा पाया है, मतलब पाँच बजे वो नहीं पहुंचा। वो कब मिला इस पॉइंट पर थोड़ा एनालाइज करो। पाँच बजे तो वो लड़का यहाँ पे मिलता, लेकिन वो बीस मिनट अगर उसको बच यहाँ पे एक डिस्टेंस के लिए बच गए तो वो कब मिला होगा? वो मिला होगा पाँच बजने में बीस मिनट कम कर दो, यानी चार बज कर के चालीस मिनट में ही मिल गया होगा।
समझ रहे हो बात को? चार बजकर के चालीस मिनट में वो पाँच बजे तो ऑफिस पहुँच ही जाता, लेकिन वो बीस मिनट का डिस्टेंस जो है कवर नहीं किया, ये बीस ही मिनट का डिस्टेंस है। समझ रहे हो ना बात को? डबल इफेक्ट नहीं, एक ही इफेक्ट। बीस मिनट का डिस्टेंस वो पाँच बजे ऑफिस पहुँचता है यहाँ से यहाँ तक, लेकिन वो यहीं पर मिल लिया तो वो बीस मिनट अपने बचा लिया। चालीस, चार बज कर के चालीस मिनट में वो एग्जैक्टली उस लड़की से मिला। मैं यहाँ पे क्या पॉइंट समझाना चाह रहा हूँ कि इस लड़की को ऑफिस से इस पॉइंट तक कितने समय लग गए। लड़की तो तीन बजे निकली थी और मिल कितनी रही है, चार बजकर के चालीस मिनट में, यानी उसने कितने समय ले लिए। थोड़ा अगर अच्छे से सोचो तो तीन से चार एक घंटे होते हैं, एक घंटे यानी साठ मिनट, और ये चालीस मिनट और भी है तो साठ और चालीस कितने हुए, सौ मिनट। यानी लड़की के लिए डिस्टेंस है सौ मिनट का, जबकि लड़के के लिए कितने का है, बीस मिनट का। ये डिस्टेंस जो है लड़के के लिए बीस मिनट का और ये डिस्टेंस लड़की के लिए सौ मिनट का। चलिए इस पॉइंट को यूज़ करते हैं। अगर आपका डिस्टेंस यहाँ पे कांस्टेंट है तो आप देखो यहाँ पे स्पीड, स्पीड यानी टाइम, टाइम पर अगर बात कर ले, टाइम बीस मिनट जिस डिस्टेंस के लिए लड़का ले रहा था वो सौ मिनट लड़की ले रही थी, यानी ये बॉयज़ का है, ये बॉय का है और ये गर्ल का है। बीस से कटेगा यानी वन इस टू फाइव का Ratio होगा टाइम में, तो स्पीड में कितना होगा थोड़ा सोचो, फाइव इस टू वन का Ratio होगा। अभी मैंने आपको बताया था कि इसमें गर्ल्स की स्पीड ऑलरेडी दे दी गई है बीस किलोमीटर प्रति घंटा। अगर यहाँ पे गर्ल्स की स्पीड बीस किलोमीटर प्रति घंटा है तो ये तो एक यूनिट के बराबर है, एक यूनिट बराबर अगर बीस के तो पाँच यूनिट बराबर बीस पचे क्या हो जाएगा, सौ किलोमीटर प्रति घंटा, जो कि ऑप्शन नंबर ए पर उपलब्ध है। देखो आज मैंने काफ़ी अच्छे अच्छे प्रश्न उठाए और सॉल्यूशन बताया, मेहनत काफ़ी लगी है, तो प्लीज़ वीडियो के लाइक बटन को तोड़ने का काम आपका है। इतना शेयर करो कि अगली वीडियो और अच्छे सवालों की बनाऊं। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि वीडियो कैसी लगी, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलना। धन्यवाद।